जय माता दी दोस्तों, Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हमारे जीवन को सरल और सुखदाई बनाने में ज्योतिष शास्त्र का हमेशा से अहम योगदान रहा है और आगे भी रहेगा। ऐसे में हमको अपनी दिन भर की दैनिक दिनचर्या को सफल बनाने के लिए हमारे दैनिक राशिफल के बारे में पता होना चाहिए। तो आइए आज की इस वीडियो में हम जानते हैं मेष राशि वालों का 1 और 2 मार्च 2021 का दैनिक राशिफल कैसे रहेंगे आपके ये आने वाले दो दिन। चलिए जानते हैं। आपको अपना अधूरा काम समय पर पूरा करने के बहुत से मौके मिलेंगे। आपकी दूसरी परेशानियां भी तुरंत दूर हो जाएंगी, उनके बारे में चिंता ना करें। आज अधिक से अधिक काम करने की कोशिश करें क्योंकि आपको आज के अपने सब कामों में सफलता मिलेगी। आप अपने किसी करीबी से सलाह ले सकते हैं। आपको अपने किसी करीबी की अच्छी सेहत की खबर मिलेगी। अगर आप पिछले कुछ समय से किसी प्रियजन की सेहत के बारे में चिंतित थे तो आज उस बारे में भी राहत की खबर मिलेगी। आपका कोई करीबी लंबे समय से किसी स्वास्थ्य समस्या से जूझ रहा है, आज आपको उसका भी कोई समाधान मिल सकता है और यह बहुत ही कारगर साबित होने वाला है। आप आज प्रेम से ओतप्रोत होना चाहते हैं और आज के दिन आपने अपने साथी के साथ साझा करने के लिए योजना बनाई है, लेकिन अन्य प्रतिबद्धताओं के चलते आज आप रोमांस और प्यार से दूर रह सकते हैं। समय के अभाव के कारण आपको प्रेम प्रसंगों से दूर होना पड़ सकता है, लेकिन फिर भी अगर आप कुछ बड़ा न कर पाए तो कुछ लघु व प्यार से ओतप्रोत, कुछ प्रेम से भरी वस्तु या अपना त्वरित प्रेम अपने साथी को आप दिखा जरूर सकते हैं। आज के दिन आपकी प्रतिभा को आपके उच्च अधिकारी पहचानेंगे और आपके कार्यक्षेत्र में आपकी काफी प्रशंसा होगी और साथ ही साथ आपको घर में उपहार भी मिल सकता है जो आपके दिन को प्रज्वलित करेगा और आप इसके हकदार भी हैं। आपने अपने करियर को उठाने के लिए बहुत प्रयास किए हैं जिससे कि आपको अपने कार्य की सराहना मिलेगी और अब उनके फल मिलने का समय भी है। आज के दिन आप कुछ महंगी खरीदारी में भी व्यस्त रहेंगे। आप अपनी अनूठी सीमाओं और ब्रेकिंग पॉइंट्स को लेकर जागरूक होंगे। इस समय आपका दिमाग धन और संपत्ति पर केंद्रित है और आप निवेश को लेकर आए आत्मविश्वास से अच्छा महसूस कर रहे हैं। सामाजिक रूप से अपने समूह के बाहर निकलें और आप दिलचस्प नए मौकों के साथ नए लोगों से मिल सकते हैं। प्रतिद्वंद्विता की भावना आपको चिंतित कर सकती है, इसलिए अपनी नजरें नजदीकी लोगों पर रखें। बजट, व्यय या अन्य मौद्रिक मामलों के बारे में किसी बड़ी बैठक से बचें। अगर आपके विचार किसी समस्या को हल कर सकते हैं तो उन्हें शेयर करें, किंतु अधिक विवरण की जगह संक्षेप में इसे सुलझाएं। याद रखें, आप लोगों से जैसा व्यवहार करेंगे, लोग भी आपसे वैसा ही व्यवहार करेंगे। गहराई में जाने की हिम्मत दिखाएं, फिर बात चाहे निजी विचार शेयर करने की हो या शारीरिक गतिविधियों की, भाग्य आपका अच्छा साथ दे सकता है। इस समय में आर्थिक लाभ की दृष्टि से किसी तरह के कामकाज को विस्तार की योजनाएं बनाई जा सकती हैं। आरोग्य में समय के साथ साथ उतार चढ़ाव देखने पड़ेंगे। आज के दिन आप थोड़े उदास हो सकते हैं। आपके साथ कोई समस्या नहीं है, लेकिन आप आज आवश्यकता से अत्यधिक भावुकता और संवेदनशीलता से प्रभावित होंगे। आपके दोस्तों या रिश्तेदारों के साथ कोई समस्या होगी।
तो आप परेशान हो जाएंगे। इतना ही नहीं, अगर आप कोई अन्य भावुक दृश्य देखते हैं या आप कोई फिल्म, नाटक, टीवी सीरियल देखते हैं और उसमें आपके पसंदीदा चरित्र के साथ कोई समस्या होती है तो भी आप भावुक हो जाएंगे। बेहतर रहेगा कि आप अपने परिवार के उन सदस्यों, उन दोस्तों या रिश्तेदारों की संगति में समय बिताएं जो बहुत हंसमुख स्वभाव के हों, से मिलना चाहिए जो कई चुटकुलों का पाठ ही है। लेकिन सकारात्मक बात यह है कि आज अपनी भावनात्मक स्थिति के कारण आप उस समस्या की ओर से अपना ध्यान हटा सकेंगे जो लंबे समय से चली आ रही है। आज पर किसी पर मुग्ध हो सकते हैं और अति भावुक होकर उसे प्रेम प्रस्ताव भी दे सकते हैं। अगर कोई नया प्रेम संबंध शुरू नहीं होता है तो आप अपने ही प्रेमी या जीवन साथी को पूरी तरह एक नई दृष्टि से देखना शुरू कर देंगे। लेकिन काल्पनिक, अव्यावहारिक या असंभव किस्म के सपनों में न फंसें, वरना आप गहरी निराशा में फंस जाएंगे। विचारों में उग्रता पर भी नियंत्रण रखें। आज अपने प्रेमी या जीवन साथी के साथ आपके संबंध आपकी भावनात्मक स्थिति पर निर्भर करेंगे, लेकिन आमतौर पर बहुत अच्छे रहेंगे। आज आप परिवार में होने वाले किसी आयोजन के बारे में अपने जीवन साथी के साथ लंबी बातें करेंगे, लेकिन अपनी वाणी पर नियंत्रण रखें। आप बहुत ज्यादा भावुकता महसूस करेंगे और चाहेंगे कि आपका प्रेमी या जीवन साथी लगातार आपकी चिंता करता रहे। आज आपको अचल संपत्ति से या किसी अनपेक्षित स्रोत से धन लाभ हो सकता है। नौकरी में आज आपको बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। आज आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। आज आप में बहुत ऊर्जा रहेगी। पेट खराब हो सकता है। आज विद्यार्थियों को कैंपस या ट्यूशन के बजाय घर पर किए जाने वाले अध्ययन में बहुत अच्छी सफलता मिलेगी। आप बहुत मेहनत करेंगे। आज होने वाली परीक्षा या प्रतियोगिता में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आज आप बहुत भावनाशील रहेंगे, इसलिए किसी के बोलने से आपकी भावनाओं को ठेस पहुंचेगी। घर एवं बाहर आज दोनों जगह वाद विवाद से बचें। सोच समझकर कार्य व्यवहार करें। भ्रम की स्थिति बन सकती है। पार्टनरों से मतभेद बढ़ सकते हैं। उच्च अधिकारी अप्रसन्न रहेंगे। अपेक्षित कार्यों में अनावश्यक विलंब होगा। अनजाने में कही गई सही बात भी आपके लिए गलत हो सकती है। वाणी पर नियंत्रण रखें। आप अपने काम से संतुष्ट रहेंगे। धन प्राप्ति का भी अच्छा योग है। माताजी के स्वास्थ्य की चिंता सताएगी। स्थावर मिल्कियत के मामले में कोई निर्णय लेना योग्य नहीं है। मानसिक व्यग्रता और शारीरिक अस्वस्थता रहेगी। समय का चक्र तेजी से घूम रहा है। परिवर्तन की अनदेखी न करें। चोट व दुर्घटना से हानि हो सकती है। वाणी पर नियंत्रण रखें। मान घट सकता है। विरोध होगा। शत्रु भय रहेगा। कुसंगति से बचें। अपनी योग्यता को देखकर ही रोजगार से संबंधित निर्णय लें। स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। विद्यार्थियों के लिए समय मध्यम कहा जा सकता है। आपका स्वाभिमान भंग होगा। ऑफिस या व्यवसाय में स्त्री वर्ग से सावधान रहने की सलाह देते हैं। आज के दिन एक बात को गांठ बांध लें कि ऑफिस में अपने बॉस की हर बात को गंभीरता से लेकर उस पर अमल करना होगा, क्योंकि बॉस is always right. इसके अलावा ऑफिशियल पॉलिटिक्स से खुद को दूर रखना है। व्यापार करने वाले व्यापारियों को अपने बड़े क्लाइंटों को सिर माथे लेना होगा। जो लोग प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं।
उनको एड़ी चोटी का जोर लगाना होगा। स्वास्थ्य को लेकर स्थिति सामान्य रहेगी, प्रतिरोधक क्षमता भरपूर है। यदि कहीं बाहर भोजन करने का विचार हो तो मित्रों या पारिवारिक सदस्यों के साथ जा सकते हैं। विवाह योग्य कन्याओं के लिए अच्छे रिश्ते आ सकते हैं। आप सुंदरता और शांति के प्रति आकर्षित हो सकते हैं। आज आप स्वयं को एक शांतपूर्ण वातावरण में आराम करते हुए पाएंगे। आपके घर में बदलाव लाने हेतु या घर का नवीनीकरण करने हेतु अभी समय अच्छा है। नवीनीकरण करने के उपाय भी आपको दिखाई देंगे, परंतु यह काम कॉन्ट्रैक्टर को देने के बजाय आप खुद करने की सलाह आपको दी जाती है। आज आपकी अंतरात्मा का मार्गदर्शन आपको मिलेगा, इसलिए आप आत्मविश्वास के साथ काम करेंगे। आप में काम करने के लिए बहुत जोश रहेगा। स्वास्थ्य के बारे में किसी भी चेतावनी का गंभीरतापूर्वक विचार करें। जांच नहीं करने पर लक्षण गंभीर बीमारी पैदा कर सकते हैं। स्वास्थ्यवर्धक आहार ग्रहण करें, जीवन शैली सामान्य रखें और योग्य व्यायाम करें। आज आपके विवाह प्रस्ताव पर आपके प्रिय व्यक्ति से प्रतिक्रिया प्राप्त हो सकती है, अभी संकोच न करें। आज आप सुबह से ही बहुत छोटे छोटे और घरेलू कामों में उलझ कर रह जाएंगे। इन कार्यों से आपको दोपहर के पहले मुक्ति नहीं मिल सकेगी, लेकिन इसके बाद का माहौल, परिस्थितियां और घटनाएं भी आपको ज्यादा रास नहीं आएंगी। आपको अपने नौकरी धंधे के मामलों में कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ सकता है। आप ऐसी परिस्थितियों का सामना होने पर धैर्य बनाए रखें, अपने कामकाज में ईमानदारी और पारदर्शिता बरतें और दूसरों के साथ तालमेल से काम करने के लिए तैयार रहें। शाम को पैसों के मामलों में आपको अच्छी सफलता मिलेगी। आप किसी बड़ी खरीद या बिक्री का फैसला करने में सफल रहेंगे, लेकिन शाम को ही परिवार में थोड़ा कलहपूर्ण वातावरण रह सकता है। आज आपको अपनी वाणी पर नियंत्रण रखना होगा। मुख से ज्यादातर अविचारित किस्म की बातें निकलेंगी और उस पर आप ज्यादा से ज्यादा बोलने के लिए तत्पर रहेंगे। कुछ कामों में रुकावटें आ सकती हैं, मेहनत ज्यादा हो सकती है। जॉब स्विच करने का मन बना सकते हैं, लेकिन सोच समझकर फैसला लें। किसी काम या बात में जल्दबाजी करने से नुकसान हो सकता है। सेहत को लेकर सावधान रहें। आज आप नया व्हीकल या मोबाइल खरीदने का मन बना सकते हैं। पैसे और सेविंग के मामले में दूर स्थान के किसी व्यक्ति से सलाह ले सकते हैं। निवेश या खर्चे को लेकर भी बातचीत हो सकती है। पार्टनर का मूड अच्छा रहेगा। दाम्पत्य जीवन भी सुखमय रखेगा। आज का दिन सुखी तरीके से बीतेगा। अपनी माता के प्रति विशेष स्नेह दिखाएंगे, जिससे उनका आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा और आपको सुख की प्राप्ति होगी। आपके काम में आपको सफलता मिलेगी और कुछ लोगों को नौकरी में बदलाव या फिर ट्रांसफर की खबर मिल सकती है। आज आपके प्रेम जीवन में दिन अनुकूल रहेगा और अपने प्रिय के साथ प्रेम जताने के अवसर भी प्राप्त होंगे। आप अपने दिनचर्या को बेहतर तरीके से बनाएंगे तो आज के दिन का काफी लाभ उठा पाएंगे। हालांकि स्वास्थ्य के मोर्चे पर दिन थोड़ा सा कमजोर है। आज जीवन साथी के साथ आपके रिश्ते अच्छे रहने वाले हैं। आप नए कार्यों का प्रारंभ कर सकते हैं। यात्रा में थोड़ी सावधानी बरतें। मेहनत से कार्य सफल होंगे। कार्यक्षेत्र में आपकी ऊर्जा का स्तर काफी ऊंचा रहेगा। पुराने दुश्मन आप पर हावी रहेंगे। आपके लिए परेशानियों वाला दिन हो सकता है।
शाम को बड़े बुजुर्ग अपने दोस्तों के साथ किसी पार्क में टहलने जाएंगे। आज आप दूसरों के सामने अपनी बात अच्छे से रख पाएंगे। मेष राशि वालों, आज आपका दिन पहले की अपेक्षा अच्छा रहेगा। किसी सहकर्मी से जरूरी काम पर रोचक चर्चा हो सकती है। दूसरों की राय आपके लिए कारगर साबित होगी। जीवन साथी के साथ आपके संबंध मजबूत होंगे। कारोबार को बढ़ाने के लिए आपको कुछ खास लोगों से मदद मिल सकती है। बड़े भाई बहन से कोई अच्छा सा गिफ्ट भी मिल सकता है। कार्यस्थल पर उच्च अधिकारी आपके काम की तारीफ कर सकते हैं। आपको अचानक से धन लाभ के मौके मिल सकते हैं। सूर्य देव को जल अर्पित करके नमस्कार करें, जीवन में लाभ के अवसर प्राप्त होंगे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसमें हमने जाना मेष राशि वालों का 1 और 2 मार्च 2021 का दैनिक राशिफल। दोस्तों, वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और हमारे इस Astrology aur Vastu Gyan YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको मिल सके हर हमारी अगली वीडियो की जानकारी सबसे पहले। धन्यवाद।